सो हाई कैसे आप सभी लोग मैं देऊतर अग्रवाल जेसी आइडी की तर्फ से फिर से आगया उपके लिए नहीं वीडियो लेके आपको क्या नहीं देना है आज उस पर डिसकस करते हैं वीडियो देख लेना बहुत फायदेमंद रहेगा क्योंकि इस वीडियो से आपको सीख कि रहा है आड केश अनलाइसिस वाटव अपडेट क्या नहीं दे रहा हो और पहले भी जैसे आईडी यूज करते थे अब जैसे फोर जांपर आइपोन सेवन का अगर जैसे हमें से लंबर यूज करना होता था तो वह भी हम यूज कर लेते थे ये सीई आइडी के साथ और बहुत कम लोग जानते हैं उसका हाल है कि मैंने अपने कोस्ट के अंदर डाली इडिटे बड़ यार यहां पर देखो मैं आइफोन 11 उपन कर रहा हूं यहां पर आप नोटिस करो तो आपको कितनी सारी चीजें यहां पर देखने को मिल गई है जैसे कि आप यहां पर देख सकत आप साइड कर सकते हैं हटाव सकते हैं सबसे पहली बात तो आपको आइफोन की डिटेलिंग आपको देखने को बिल रही है अब आप सोच रहेंगे जरी तो चाइनीज है अभी क्या ही हमें समझ में आएगा यह बात तो है आप इसको कॉपी कट करके आप अपने मोबाइल क चैक कर सकते हैं वैसी यहाँ जैसी आइड को थोड़ा सा इंगले में वर्क करना रही था अब इसके साथ यहाँ पर देख सकते हैं यह सके स्केमाटिक बापन हुआ है जिसके पीछे जैसी आइड का लोगो है आप जैसे माद लीजे आप सीप्यू पर काम कर रहे हैं और प्रोटोकॉल में लगा हुआ है जो कि क्लॉक की सप्लाई में है अभी यह रेजिस्टर काम निकल गया तो आपका कैमरा चलना बंद हो जाएगा क्योंकि प्रोटोकॉल से पूरे बंद हो जाएगे तो जब तक आप और यह रेजिस्टर बिसी के लिए देखे तो 33.2 ओम्स का है तो आप इसको हटा के जंपर भी लगा सकते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है मतलब मेटल फील्ड होता है रूम का मतलब एसो सी मतलब कहां लगा हुआ एक परसर इसका टोलेंस होता है मतलब इसका पावर कंसप्सन है और 01 005 इसकी क्या है आप कमेंट करके बता हो तो रहा बहुत तो आपके लिए छोड़ रहा है दो दोस्तों दुनिया ऐसी नहीं है ज प्रॉब्लम यह है कि अच्छा सीखना या अच्छा करना में नहीं है आपको सही लोगों की पैचान सबसे इंपर्टेंट है उपर वाले ने अगर इसका ग्यान दे दिया ना तो आप खेल गए आप बहुस हो और महादेब ने इतना ग्यान तो मुझे दिया है सही पैचान ऊपर वाले की कहां से छली अब हम बात करते हैं कि GCI ID में हम कह क्या कर सकते हैं तो दीए सब से पहले यह स्कमाटिक हो गया आब दूसरे नंबर पर अगर हम यहां बात करेंगे तो यहां पर यहां यहां परHaण कच आया है जासे में परिंस क्लिकिन कुछ दोस्मों ऑस नेम डिस्किप्सिन की इसे साफसे डाला हुआ है तो यह चैनीज भी नहीं दिख रहा है इंग्लिस भी नहीं दिख रहा है तो आइफोन 11 डीटी अगर हम यहां पर क्लिक करेंगे तो आप देखो कि यहां पर भी आपको कुछ अगर मैं सेक्षें की बात करूं तो यह की देख रहें ना कैमरा और यह कैमरा की सप्लाइए यह जो उपर की है रीगल फेस आईडी तो यह फेस आईडी की सप्लाइए रोमियो आपको कुछ डाइग्राम से अगर आप इसको समझना चाहें तो इसको समझ भी सकते हैं तो यह अगर फोन के अंदर अलगा केस्टडी मैप होगी जो की मैप के अंदर टाला है केसे के अंदर आप देख सकते हैं कि यहां पर कुछ केस्टडी करिके इनों ने यहां पर डाला हुआ है जैसे अगर मैं पहले केस्टडी को किक करूं तो देखते हैं कि यहां पर मुझे क्या देखने को मिलता है तो यह कुछ केस डाले हैं जो चाइनीज नेम के साथ में बताएं आप इनको डिकोड करके आप नएने इंफोर्मेशन ले सकते हैं यह 50 स अगर मनलो में एक पैड यहां पर मिल जाएगा जैसे आपके चेड बलू में होता जैसे मालो मुझे देखना है कि यह अनलोग नेंड और जो ए आई एन आई वन अंडर्सको वी रिफरेंस की लाइने कि इसके साथ कनेटेट है तो देखो यह सिव और सिव आई-सी पैलर कनेटेट है क्योंकि किसी के साथ में टेस्ट पॉइंट लगा बसकानी और कुछ भी नहीं है अगर मैं देखूँ कि इसके साथ में इतने सारे कॉम्पोरेंट के साथ कनेटेट है बाहर हम इसको डबल टिक करके यहां पर डारेट भी इसके साथ जा सकते हैं तो जैसे कि आप समझी गए हों आप जैसे हमें इस Jak का चाहिए पर हम जूम करते हैं तो हमें पूरा ही जूम हो जाते हैं तो कहीं भी ब्लैक एरिये में आपको क्लिक करना है तो आप देखो किसा इसी का आपको जी आर देखने को मिल जाएगा आप यहां पर पी क्लिक कर सकते हैं और आप चाहें तो यह पर जूम भी कर सकते हैं तो यह तो चोटी-चोटी आईसीयो का भी आपको देखने को मिल जाएगा आपको खाली जगह पर टिक करना है ब्लैक जगह पर बलांग जगह पर और आप IC को दिखाना चाहते हैं कि देखो यह जो आइसी दिखरी है यूँवन फो जिरो वन यह एक प्रॉम आइसी हो सकते हैं तो यह यहां पर दिखा दी तो इसके साथ तो यह आपको समझ में आगया है डिटेट क्या होता है आप देखो कि आपको एक डिवाइस चाहिए होगा जो की जिसी आइडी का रिफ्रेंज डिवाइस है जिससे वह कनेट करके आप पूरे अगर बस अपना मुबाइल को कनेट करना है अगार यहां पर मिल जाएगा तो सिगनल क्या हो गया दोसों सिगनल भी एक अची चीज है जैसे अगर मुझे यह देखना है कि यह कितने उसमें अपडेटेट है जैसे देखो मुझे यहाँ पर क्लिक किया तो यहाँ पर लिखा है इस पिन के रिलेटेड उसने कुछ बताया है यह जो पिन यहाँ पर मैंने क्लिक की है डिदेश डैमेज टूडा अगर यह खराब होगा यह वाला पिन डैमेज हुआ जी या नहीं आया वोल्टी यह जो भी है तो फेस आईडी का कैनाट भी यूज़ फेस आईडी आपके वड करना बंद हो जाएगी तो आप देख सकते हो यह आपको कुछ यहाँ पर रिजल्ट दे रहा है और यहाँ पर तो यह आप इस पर जा सकते हैं अपने बना के आपको दिये हुए हाँ पर अगर हम क्वारी में करेंगे तो यह देखे आउडियो के नोट काफी बड़े दिये हैं पहले यह चेक कर लेना नो डिलेवरी नो डिस्टें सेंसेंग यह सरके फिर डेमिज रिंट ओन एंप्लिफ गई जो स्पीकर पावर अंप्लिफार जिसको कहते है लाच लिकेज करें यह दूसरी हो गया नो चाज़िन नो साउंड पर इसके करेंटर के जीयाल ले लो तीसरा यह आईसी हो गया तो यह आपका और उसके बाद में यह आपके वोल्यूम आपकर वोल्यूम के आपके करेंटर हो गया तो आप यहां से जैसे बोड़नियों वाले होते ना और जैसे आपको एक सेक्शन बाइस ट्रैप यहां पर आपको यह भी दे रहे हैं एक तरह से वाला ट्रेसिंग करने के लिए दोस्तों अभी पूर इंक्वरी क्या है जैसे मालो आपने किसी की आईसी जा करना चालते हैं अब बढ़ आपको इसका पावड़सी का नंबर आपको देखना लड़ेगा तो कैसा देखेंगे यहांपर में क्लिक करेंगे यह पावड़ा इस इका नंबर आगया आ तो को सब्सक्राइब है और IC का नंबर है 34343S अब आपने क्या करना है अब यहां पर आपको IC क्लिक करना है model नंबर लिखना है और इसका है 343S 00354 एंटर मानना क्लिक करना है यह बता रहा है यह आइफोन 11 में मिलेगी फोन में मिलेगी नहीं तो टेंशन मतलो कि अब इसकी कोई दूसरी आइसी देखते हैं तो इसी तरह साब इसकी आइसी को भी दूर सकते हैं जैसे करेंगे तो यह आइफोन 11 प्रो मैक्स में भी मिल जाएगी तो आप एक आइसी को दूसरे बूर मॉडल में ढूर सकते हैं तो यह काफी एक अच्छा इनका है जो की बूजिंग या किसी भी आपको जैटेक्स ब्लू में देखने को नहीं मिलेगा तो आपने प्रो मैक्स पास इसी खराब है तो आप 11 प्रो मैक्स से इमेडेटल सकते हैं तो आपको टाइम सेब हो जाएगा ठीक है तो यह काफी अच्छा लगा आइसी से हिसाब से और यहाँ पर रजिस्टेंस भी है जो की काफी एक बढ़िया मुझे लगा अब जैसे मान लीजे आपको कोई रजिस्टर आप सीप्यू पर काम किया और यह यहाँ पर जो रजिस्टर है कि यह हम स्केमाटिक में देख लेता है यह रजिस्टर है 2.2K का अब मान लीजे मुझे 2.2K का रेजिस्टर चाहिए और मेरे पास रेजिस्टर नहीं है तो मैं पूर्टिंग कोड़ी में जाकर रेजिस्टेंस में क्या दरूंगा वैल्यू लिखूंगा 2.2 और यहाँ पर लिखूंगा के तो कि किलो में होगा त अब मैं आईफोन एक से भी रेजिस्टर निकाल सकता हूं यह मेरा रेजिस्टर आगया डारेटली तो मैं अब यहां पर मुझे पर आईफोन एक से अंदर यह रेजिस्टर लगा है तो यह बहुत एक अच्छी बात है क्योंकि कभी भी अगर हम जब CPU करते हैं और हमारा CPU न suppressed ना यहां बीन हो रहा था इसको दोड़ने के अपिए काफी आसान है अब mai said अब इसको काफी दूरगे सी तो इसी तरहीक से आप और बी डूर सकते हैं अब AUल को यहां पर और यहां पर का धीना हे कौएल का जैसे यहां से किसी zone एक हैन्टी तो जैसे मालों यह काईल में आपको यहां पर देखो 4100 अब है इतने सारे प्राओक गपस्ते तो आपको यह समझ में आया हैं कि और यह काफी आपको इजी भी लगाओ अब करेंट में भी आप यह बूट डिवाइस हो गया एक बूट आकरी करेंट पर इसके लिए वह कुछ डिवाइस की जगूरत है जो चीजी अईडी का एक एक एस्टनल डिवाइस है परचिस करना आपने जीसी वीवन एस जो आपका वीवन एस यह उसको करनेट करना है उसके साथ में आपको करेंटर लगा के आपको बस यहां से अपना और यहां से यह चेक कर सकते हो कि कौन सा इसी आपका करने की जरुवत नहीं है अगर हम यहां बूट में बात करें दोस्तों यह काफी अच्छा है जैसे आपका फॉन में बूटिंग कुछ प्रॉब्लम है या पैनेक रिपोर्ट या कुछ भी बना रहा है तो आप इसको जैसी आईडी आप देश सकते हैं कि सपोर्ट डिवाइस यहां पर बता रहा है जैसी बॉट लोग जानते होंगे इसके वारे में और कुछ लोग नहीं जानते होंगे यह हम जैसी इस आईडी से पहले करते थे और इस वंसन केंवी यूज तो रीड बूट आपका जो बूट लोग है उसको भी यह पढ़ता है और उसके अंदर अग बूट कर रहा है तो यह रनीं सिस्टम में यह चीज बताता है कि कौन-कौन सी चीज दण हो गही हो तो यह काफी अच्छी चीज है ठीक है इसको बताने के लिए मैं इसका वीडों भी आपको दिखा सकता हूं बढ़ते बढ़क्त में पास में क्यूंकि कोई फॉन है नहीं तो फिलाल ये वीडियो कैसा लगा मुझे बताएगा ज़रूर क्योंकि आपको आज जैसे एडी के बारे में बहुत सारी चीज़ें पता चली होंगी और मुझे सबसे ज्यादा अच्छी जो चीज लगी है वह ए यार मलब जी यार बोलो उसको कि किसी भी आईसी का रेजिस्टेंस निकलना है उसके लिए एक मुझे जोइन काफी अच्छा लगा एक क्रैस में पैनिक रिपोर्ड एक सिगनल जिससे हम अपने इसे किसी भी फॉल्ड को भी निकाल सकते हैं ठीक है यहाँ पर और एक पॉर्ड को आडी किसी भी अच्छा लगा जिसे इंडेटरेंस निकाल सकते हैं हम यहाँ पर किसी भी आईसी का नंबर लेकि हम यह बता कर सकते हैं कि किसी भी रिजिस्टेंस को निकाल सकते हैं जैसे मुझे 10K का रेजिस्टर चाहिए तो मैं कॉर्ड करूंगा तो यह मुझे पता चल बनाऊंगा और इसके लिए जो आरे बॉक्स होता है या बीवी बॉक्स होता है वह पर्चस मैं करूंगा या फिर मैं जब चाहिना जाओंगा तो लेकर जो रहा होगा मैपिंग हो गई तो मैपिंग में आपको कुछ के स्टड़ी केस यहां पर भी आपको देखिए कुछ के स्टड़ी आपको देखने को मिल रही है और नोट्स आप यहां पर देख सकते हो और यहां पर अपने भी परसनल नोट्स बना सकते हो और यह स्कमाटिक तो आप जानत क्लिए और आसे जूरे रही है